दोस्तों शायद अब यही सोचते होंगे कि शेर हाथी और भालू से कोई खतलनक जिब होई नहीं सकता पर अगर मैं कहूं इसे भी खतलनक एक छोटी कीरा हो सकती है तो आप शायद यह बात पुरी तरह से यकिन नहीं कर पाओगे लेकिन अगर आप इस वीडियो को लाज तक तो आपकी यह सोच पुरी तरह से बदल जाएगी वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाता हूँ अगर अपने अभी तक हमरे चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो फिर जल्दी है सब्सक्रेब कर लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त राजू और आप देखरे एडवेंचर ट्यूप स्नेक क्याटर पिलर यह प्रजाती बिल्टेन और नेधरलेंड में पाए जाते हैं जो दिखने में बिल्कुल साब जैसा लगती है और एही कारण है कि जब भी कोई पाक्षी इने खाने के लिए आते हैं तो वो इसे साब समझ कर डर जा ये किर्या जाब पूरी तरीक से फूर्ण हो जाती है तब ये एक तित्ली का आकार ले लेते है जिसे एलिफेंड होक्मोड के नाम से भी जाना जाते हैं कई लोग इसे काटेदर लक्डी के कीरे के नाम से भी जानते है इस कीरे की अकर बारा इंस तक होते है और ये खत्रों से बचने के लिए अपने आसपस के बातबरन में घुल मिल जाते है पर अगर किसी शिकरी से इसका सामना हो जाए तो ये बिच्छु जैसा बन जाते है और शिकरी को डंग मर लेते है जिसे शिकरी का बचना लगबग नामुम्किन है और एही बचे है कि कोई भी जनबर इसके नस्दिक नहीं आना चाते है मौट कैटरपिलार ये छोटा जनबर नौर्थ अमरिका के जंगलों में पाए जाते है ये किरा हरे रंका होते है और इसकी पूछ दो इस्सों में बटा हुआ है जब भी कोई शिकरी इस पर हमला करते है तो ये उन पर अपने शरीर में मौजुद जहर को फेकते है और एही कारण है कि कई जनबर इसके पास आने से भी डरते है और चिट मेंटिस दोस्तों अपने इनके जैसा खुबसूरत किरा आज तक नहीं देखा होगा जो बगीचे में लगे फूल जैसा नजर आते है ये जनबर ब्राजील, इंदोनेशिया और बंगलादेश में पाए जाते है इस प्रजाती के मादा मेंटिश नर मेंटिश से दोगुना बरा होते है और फूल जैसे दिखने वाला इस कीरा का उरने वाला कीरा मुख भोजन होते है ये कीरा बाकी कीरा से बिलकुल अलग है क्योंकि इसके आखे इसके चेहरे से काफी बरा है दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये कीरा हजारों साल पहले हमारे धर्ती पर इस जानबर का शरीर लंबा और पंक पारदर्शी होते हैं अगर आप इस जानबर को ध्यान से देखोगे तो इसके पेरों पर जो काटे हैं वो आपको नजर आएगा जिसकी मदद से ये शिकर को फसल लेते हैं और उनको खा लेते हैं आर्शा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो फिर लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल AdventureTube पे नए है और आप भी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियोस पे रूची रखते है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आज की इस वीडियो में इतना ही फिर भी लूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार